Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे sports current affairs को। तो 2024 के sports current affairs को इस लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि ये लेक्चर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए लेक्चर की शुरुआत करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महिला प्रीमियर लीग यानी वुमेन्स प्रीमियर लीग या इसे शॉर्ट में डब्ल्यूपीएल भी बोलते हैं, 2024 का खिताब किसने जीता है? यानी डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब किसने जीता है? तो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु यानी आरसीबी की टीम ने डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब जीता है। आपको याद रखना है कि आरसीबी की टीम ने दिल्ली कैपिटल्स को 8 विकेट से हरा करके डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब जीता है। फाइनल मुकाबला दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में किया गया था। दोस्तों, ये तो बात हुई 2024 के डब्ल्यूपीएल की। 2023 का डब्ल्यूपीएल किसने जीता था? मुंबई इंडियंस ने। वर्तमान में आरसीबी टीम की कप्तान कौन है? स्मृति मंधाना। और दिल्ली कैपिटल की कप्तान कौन है? मेग लेने। विजेता टीम को 6 करोड़ रुपए की राशि दी गई है और उप विजेता टीम को 3 करोड़ रुपए की राशि प्रदान की गई है। कुछ अवार्ड डिस्कस कर लेते हैं जो कि डब्ल्यूपीएल 2024 के अंतर्गत दिए गए हैं। तो powerful striker of the match का अवार्ड दिया गया है शेफाली वर्मा को। सिक्सेस ऑफ the match का अवार्ड दिया गया है शेफाली वर्मा को। इसके अलावा फाइनल मैच में प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड दिया गया है सोफी मोलिन्यूक्स को और सिक्सेस ऑफ the season का अवार्ड दिया गया है शेफाली वर्मा को। इसके लिए उन्हें 5 लाख रुपए भी प्रदान किए गए हैं। Powerful striker of the season का अवार्ड दिया गया है जॉर्जिया वेयरहैम को और फेयर प्ले अवार्ड दिया गया है आरसीबी की टीम को। इसके अलावा most valuable player of the season का अवार्ड दिया गया है दीप्ति शर्मा को। कैच ऑफ द सीजन का अवार्ड दिया गया है सजीवन सजना को। पर्पल कैप का अवार्ड दिया गया है या पर्पल कैप प्रदान की गई है श्रेयंका पाटिल को, उन्होंने 13 विकेट हासिल किए हैं। ऑरेंज कैप दी गई है एलिस पेरी को, इन्होंने 347 रन बनाए हैं। Emerging player of the season का अवार्ड दिया गया था श्रेयंका पाटिल को। दोस्तों, डब्ल्यूपीएल का पहला संस्करण 2023 में हुआ था। मुंबई इंडियंस ने पहला खिताब जीता था, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। डब्ल्यूपीएल का संचालन कौन करता है? तो इसका संचालन बीसीसीआई करता है। इसमें 5 टीमें हिस्सा लेती हैं। कौन-कौन सी टीमें होती हैं? Delhi Capitals, Gujarat Giants, Mumbai Indians, RCB और यूपी वॉरियर्स। तो ये 5 टीमें हिस्सा लेती हैं डब्ल्यूपीएल में। दोस्तों, आप हमारे WhatsApp Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टेलीग्राम चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो टेलीग्राम चैनल पर आप हमसे जुड़ जाइएगा।
ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ऐप पर आपको paid course, e book, test series, PDF और डेली क्विज ये सभी मिल जाएंगे। ईयरली और Monthly Current Affairs की Ebook आपको ऐप पर मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। दोस्तों, इसके अलावा साइंस की Ebook को भी लॉन्च कर दिया गया है ऐप पर, वहां से आप इसको प्राप्त कर लीजिएगा। राजा गुप्ता सर का जीव विज्ञान यानी बायोलॉजी का कोर्स स्टार्ट होने वाला है, तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन भी शुरू हो गए हैं 19 मार्च 2024 से। तो अभी ऑफर चल रहा है, ऑफर का फायदा उठाइए। आपको जाना है ऐप पर और वहां से आप राजा गुप्ता सर के कोर्स के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किसने जीता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मुंबई। तो रणजी ट्रॉफी क्रिकेट से रिलेटेड है और 2023-24 में इसका खिताब मुंबई की टीम ने जीता है। याद रखिएगा कि मुंबई की टीम ने विदर्भ को एक सौ उनहत्तर रनों से हराकर रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब जीता है। फाइनल मुकाबला मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेला गया था और मुंबई ने बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया है। यानी रणजी ट्रॉफी की सबसे सफल टीम कौन है? मुंबई की team. Player of the series का अवार्ड तनुष कोटियान को दिया गया है, जो कि मुंबई की टीम से रिलेटेड हैं। मोस्ट रन यानी सबसे अधिक रन किसने बनाए हैं? रिकी भुई ने। इन्होंने 902 रन बनाए हैं और इनका संबंध आंध्र प्रदेश से है। सबसे अधिक विकेट हासिल किए हैं आर साई किशोर ने, इन्होंने तिरपन विकेट हासिल किए हैं और इनका संबंध तमिलनाडु से है। रणजी ट्रॉफी 2022-23 का विजेता कौन था? सौराष्ट्र। और 2021-22 की ट्रॉफी किसने जीती थी? मध्य प्रदेश ने। और रणजी ट्रॉफी का पहला संस्करण कब हुआ था? 1934-35 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 में पहला स्थान किसने हासिल किया है? तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने पहला स्थान हासिल किया है। आपको याद रखना है कि 2024 में जो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स आयोजित किए गए हैं, यह इसका चौथा संस्करण था। इसका आयोजन 19 से 29 फरवरी 2024 तक किया गया है और इसका आयोजन असम के गुवाहाटी में किया गया था। शुभंकर यानी मस्कट कौन था? अष्टलक्ष्मी। और अष्टलक्ष्मी कौन थी? एक तितली थी। 20 खेलों को शामिल किया गया था खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 में और 4500 एथलीटों ने इसमें हिस्सा लिया था और 200 से अधिक यूनिवर्सिटी भी इसमें शामिल हुई थी। दोस्तों, चंडीगढ़ विश्वविद्यालय पहले स्थान पर रहा है। इसने 32 गोल्ड, 18 सिल्वर और 21 ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए थे और कुल टोटल इसके 71 मेडल थे, तो इसने पहला स्थान हासिल किया है। फिर दूसरे स्थान पर लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी थी, तीसरे स्थान पर गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर और चौथे स्थान पर पंजाब यूनिवर्सिटी और पांचवें स्थान पर जैन विश्वविद्यालय कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2027 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? आंसर हो जाएगा चाइना में। तो दोस्तों, इससे पहले 2015 में भी चाइना में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन हो चुका है। अब 2027 में इसका आयोजन चाइना की कैपिटल बीजिंग में किया जाएगा।
वर्ल्ड एथलेटिक्स की बात करें तो इसकी स्थापना 1912 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर मोनाको में है। अगला क्वेश्चन है, प्रो कबड्डी लीग 2024 का खिताब किसने जीता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पुनेरी पलटन की टीम ने प्रो कबड्डी लीग 2024 का खिताब जीता है। तो 2024 में जो प्रो कबड्डी लीग का आयोजन किया गया था यह इसका 10वां सीजन था और इसमें पुनेरी पलटन ने हरियाणा स्टीलर्स को हरा करके खिताब अपने नाम किया है। पुनेरी पलटन के कप्तान कौन थे? असलम इनामदार और हरियाणा स्टीलर्स के कप्तान थे जयदीप दहिया। टॉप स्कोरर रहे हैं आशु मलिक, इन्होंने 276 पॉइंट हासिल किए हैं और इनका संबंध दबंग दिल्ली की टीम से रहा है। रेडर्स ऑफ द सीजन का अवार्ड आशु मलिक को दिया गया है और इनका संबंध दबंग दिल्ली से रहा है। डिफेंडर ऑफ द सीजन का अवार्ड मोहम्मद रेजा चियानेह को दिया गया है, जो कि पुनेरी पलटन की टीम से रिलेटेड थे। सबसे मूल्यवान खिलाड़ी यानी मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड दिया गया है असलम इनामदार को और ये पुनेरी पलटन के कप्तान भी रहे हैं। सीजन के युवा खिलाड़ी का अवार्ड दिया गया है योगेश दहिया को, ये दबंग दिल्ली से रिलेटेड है। प्रो कबड्डी लीग 2024 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन थे? वो थे पवन कुमार सहरावत। इन्हें 2.61 करोड़ में तेलुगु टाइटंस ने खरीदा था। प्रो कबड्डी लीग 2024 के सबसे महंगे विदेशी खिलाड़ी कौन थे? मोहम्मद रेजा चियानेह। इन्हें 2.35 करोड़ में पुनेरी पलटन ने खरीदा था। प्रो कबड्डी लीग 2024 के एसोसिएट स्पॉन्सर कौन थे? ड्रीम इलेवन, पतंजलि, रोफ और अल्ट्राटेक सीमेंट। तो दोस्तों ये सभी पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। आपको याद रखना है प्रो कबड्डी लीग 2024 का फाइनल जीएमसी बाल योगी स्टेडियम हैदराबाद में किया गया था। प्रो कबड्डी लीग की शुरुआत कब हुई थी? 2014 में। पहला विजेता कौन था? जयपुर पिंक पैंथर्स। सबसे सफल टीम कौन है? पटना पायरेट्स। इसने 3 खिताब हासिल किए हैं। और आपको याद रखना है कि कबड्डी की एक टीम में 7 खिलाड़ी होते हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं कबड्डी से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन है, बी साई प्रणीत का संबंध किस खेल से था जिन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी है? तो बी साई प्रणीत बैडमिंटन से रिलेटेड थे, उन्होंने अभी हाल ही में संन्यास की घोषणा कर दी है। दोस्तों बी साई प्रणीत ने विश्व चैंपियनशिप 2019 में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था और 2019 में ही उन्हें अर्जुन पुरस्कार भी दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संतोष ट्रॉफी 2023-24 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा सर्वसेज ने। तो सर्वसेज की टीम ने संतोष ट्रॉफी 2023-24 का खिताब अपने नाम किया है। संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से रिलेटेड है। 2023-24 का जो आयोजन है वो अरुणाचल प्रदेश में किया गया था।
और इस बार जो संतोष ट्रॉफी का आयोजन किया गया था यह इसका सतहत्तरवां संस्करण था। विजेता सर्वश्रेष्ठ की टीम रही है और उप विजेता गोवा की टीम रही है। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि विजेता कौन रहा है, सर्वश्रेष्ठ, और उप विजेता गोवा रहा है। टॉप गोल स्कोरर रहे हैं फिजाम सनाथोई मेइतेई, जो कि मणिपुर से रिलेटेड हैं। इन्होंने पूरे सीजन में 9 गोल किए थे। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का अवार्ड दिया गया था समीर मुर्मू को, ये सर्वश्रेष्ठ के खिलाड़ी थे। सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड दिया गया था सयाद बिन अब्दुल कादिर को, ये सर्वश्रेष्ठ की टीम से थे। संतोष ट्रॉफी की बात करें तो इसकी स्थापना 1941 में की गई थी। सबसे सफल टीम है इसकी पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल ने अब तक 32 बार संतोष ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया है। संतोष ट्रॉफी का आयोजन अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी कि ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के द्वारा किया जाता है। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना 1937 में हुई थी और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं कल्याण चौबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 700 टेस्ट विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा जेम्स एंडरसन। तो इंग्लैंड के जेम्स एंडरसन 700 टेस्ट विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। इस पॉइंट को आप नोट कर लीजिएगा। और आपको याद रखना है कि जेम्स एंडरसन ने एक सौ सतासी टेस्ट मैचों में और 348 पारियों में 700 विकेट हासिल किए हैं। अगर हम टेस्ट में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाजों की बात करें तो पहला स्थान है मुथैया मुरलीधरन का, उन्होंने 800 विकेट हासिल किए हैं। शेन वॉर्न ने 708 विकेट हासिल किए हैं। जेम्स एंडरसन तीसरे स्थान पर हैं, इन्होंने 700 विकेट हासिल किए हैं। और अनिल कुंबले चौथे स्थान पर हैं, इन्होंने 619 विकेट हासिल किए हैं। और स्टुअर्ट ब्रॉड, इन्होंने 604 विकेट हासिल किए हैं। तो ये हैं टेस्ट में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो देवेंद्र झाझरिया भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष बने हैं। इससे पहले कौन था अध्यक्ष? दीपा मलिक। तो दीपा मलिक का स्थान लिया है किसने? देवेंद्र झाझरिया ने। देवेंद्र झाझरिया एक पैरा एथलीट रहे हैं, उनका संबंध भाला फेंक से रहा है। उन्होंने पैरालंपिक में भारत के लिए 2 गोल्ड मेडल जिताए हैं। पहला गोल्ड मेडल 2004 में एथेंस ओलंपिक में हासिल किया था और दूसरा गोल्ड मेडल 2016 में रियो पैरालंपिक में हासिल किया था। आपको याद रखना है कि टोक्यो पैरालंपिक 2020 में उन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। अगला क्वेश्चन है, जैन निकोल लॉफ्टी ईटन किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में सबसे तेज शतक बनाया है? आंसर हो जाएगा नामीबिया। तो नामीबिया के जैन निकोल लॉफ्टी ईटन ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच में सबसे तेज सेंचुरी लगाई है।
याद रखिएगा कि उन्होंने 33 बॉल में अपनी सेंचुरी पूरी की है और उन्होंने नेपाल के खिलाफ ये कारनामा किया है। तो उनकी पूरी पारी 101 रनों की रही है। तो उन्होंने 101 रन 36 बॉल में बनाए हैं और 33 बॉल में उनकी सेंचुरी पूरी हो गई थी। ईटन ने अपनी पारी में 11 चौके और 8 छक्के लगाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 में सबसे अधिक मेडल किसने जीते हैं? तो आर्मी की टीम ने सबसे अधिक मेडल जीते हैं। आपको याद रखना है कि 2024 में जो खेलो इंडिया विंटर गेम्स आयोजित किए गए थे, यह इसका चौथा संस्करण था और 2024 का आयोजन दो चरणों में किया गया है। तो इसका आयोजन जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों में किया गया था। तो पहला चरण 2 से 6 फरवरी 2024 तक लेह लद्दाख में किया गया है और दूसरा चरण 21 से 25 फरवरी 2024 तक गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में किया गया है। आपको याद रखना है कि भारतीय सेना की टीम ने 10 गोल्ड मेडल, 5 सिल्वर मेडल और 6 ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए हैं और उसने पहला स्थान हासिल किया है। तो अगर हम मेडल टैली की बात करें तो सेना की टीम पहले स्थान पर है, इसके कुल टोटल 21 मेडल हैं। दूसरे स्थान पर कर्नाटक, तीसरे पर महाराष्ट्र, चौथे पर हिमाचल प्रदेश और पांचवें स्थान पर उत्तराखंड रहा है। दोस्तों, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2024 का मस्कट क्या था? तो सीन एसी इसका मस्कट था, जो कि एक हिम तेंदुआ था। खेलो इंडिया विंटर गेम्स की शुरुआत 2020 में हुई थी और 2023 के खेलो इंडिया विंटर गेम्स जम्मू कश्मीर में आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में खेले गए टेस्ट मैचों में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा रविचंद्रन अश्विन, यानी आर अश्विन। तो रविचंद्रन अश्विन भारतीय पिचों पर टेस्ट में सबसे ज्यादा विकेट हासिल करने वाले गेंदबाज बन गए हैं। उन्होंने अनिल कुंबले का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अश्विन के नाम भारत में उनसठ टेस्ट मैचों में तीन सौ चौवन विकेट हैं, जबकि कुंबले के नाम तिरसठ मैचों में 350 विकेट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी है? आंसर हो जाएगा जैंस्ता कल्याण। तो दोस्तों, अभी हाल ही में डब्ल्यूपीएल का आयोजन किया गया है, तो इसी दौरान जैंस्ता कल्याण भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर बनी है। पिच क्यूरेटर का मतलब वो व्यक्ति जो पिच बनाने का काम करता है, यानी क्रिकेट का जो पिच होता है उसको बनाने का काम जो करता है उसे पिच क्यूरेटर बोलते हैं। तो भारत की पहली महिला पिच क्यूरेटर कौन बनी है? जैंस्था कल्याण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप में भारत ने जूनियर महिला टीम स्प्रिंट इवेंट में कौन सा मेडल जीता है? तो भारत ने गोल्ड मेडल जीता है। आपको याद रखना है कि एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप का आयोजन 2024 में दिल्ली के इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में किया गया था। तो इसमें भारत की जूनियर महिला टीम ने स्प्रिंट स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल किया है। इस टीम में सरिता कुमारी, निया सेबेस्टियन, जैना मोहम्मद अली परिखान और सबीना कुमारी रही हैं। तो इन सभी ने गोल्ड मेडल हासिल किया था। अगला क्वेश्चन है, घरेलू क्रिकेट में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले तीसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा वामसी कृष्णा।
तो आंध्र प्रदेश के बल्लेबाज हैं वामसी कृष्णा, तो उन्होंने सी के नायडू ट्रॉफी के एक ओवर में छह छक्के लगाए हैं। आपको याद रखना है कि इससे पहले यह कारनामा रवि शास्त्री 1985 में और ऋतुराज गायकवाड़ 2022 में कर चुके हैं। और यहाँ पर बात आई थी सी के नायडू ट्रॉफी की, तो इसको आप याद रखिएगा कि यह क्रिकेट से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो भारत ने बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है। तो फाइनल में भारत ने थाईलैंड को 3-2 से हरा करके गोल्ड मेडल हासिल किया था। भारतीय महिला टीम ने एशिया टीम चैंपियनशिप में पहली बार कोई मेडल जीता है। आपको याद रखना है, बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप की शुरुआत साल 2000 में। आपको याद रखना है कि बैडमिंटन एशिया टीम चैंपियनशिप की शुरुआत साल 2016 में की गई थी। अगला क्वेश्चन है, हैमर थ्रोवर रचना कुमारी पर कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? आंसर हो जाएगा 12 साल का। तो दोस्तों, भारत की हैमर थ्रोवर रही हैं सरिता कुमारी, तो उन पर अभी हाल ही में एथलेटिक्स इंटीग्रिटी यूनिट यानी एआईयू के द्वारा 12 साल का प्रतिबंध लगाया गया है। इससे पहले भी 2015 से 2019 तक उन पर प्रतिबंध लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एएफसी एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा कतर ने। तो दोस्तों, एएफसी एशिया कप 2023 का आयोजन 12 जनवरी से 10 फरवरी 2024 तक कतर में ही किया गया था। इसमें 24 टीमों ने हिस्सा लिया था। दूसरी बार यह खिताब कतर ने जीता है। उपविजेता टीम रही है जॉर्डन। तीसरा स्थान ईरान और चौथा स्थान साउथ कोरिया ने हासिल किया है। एएफसी एशिया कप का पहला संस्करण 1956 में हुआ था। दोस्तों, यहाँ पर बात आई है एएफसी की, तो एएफसी को हम एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन के नाम से जानते हैं। इसका गठन उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। मुख्यालय कुआलालंपुर मलेशिया में है। वर्तमान में इसके महासचिव हैं विंडसर जॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया की टीम ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का खिताब भारत को हरा करके जीता है। ऑस्ट्रेलिया ने चौथी बार यह टाइटल जीता है। इससे पहले 1988, 2002 और 2010 में भी ऑस्ट्रेलिया की टीम ने अंडर 19 वर्ल्ड कप जीता था। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप की सबसे सफल टीम भारत है। भारत ने सन 2000, 2008, 2012, 2018 और 2022 में अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप का खिताब जीता था। दोस्तों, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2024 का आयोजन साउथ अफ्रीका में किया गया था और आप याद रखिएगा कि player of the series Kwena Maphaka रहे हैं, जो कि साउथ अफ्रीका के थे। सबसे अधिक रन उदय सहारन ने बनाए थे, इन्होंने तीन सौ संतानवे रन बनाए थे और उनका संबंध भारत से रहा है।
और अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप का पहला आयोजन 1988 में किया गया था और इसका आयोजन आईसीसी के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेन्नई ओपन 2024 टेनिस में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा सुमित नागल ने। तो दोस्तों, चेन्नई ओपन 2024 का आयोजन चेन्नई के एसडीएटी टेनिस स्टेडियम में किया गया था। तो सुमित नागल ने इटली के लुका नार्दी को हरा करके चेन्नई ओपन 2024 एकल का खिताब अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन भी चेन्नई ओपन से रिलेटेड है। चेन्नई ओपन 2024 में पुरुष युगल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा रामकुमार रामनाथन और साकेत माइनेनी की जोड़ी ने। तो दोस्तों, पुरुष युगल का खिताब रामकुमार रामनाथन और साकेत माइनेनी की जोड़ी ने जीता है। चेन्नई ओपन 2024 के बारे में आप याद रखिएगा कि यह इसका चौथा संस्करण था और इसका आयोजन 5 से 11 फरवरी 2024 तक किया गया है। यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है और इसका पहला संस्करण 2018 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दक्षिण एशिया की पहली प्रोफेशनल वुमेन हैंडबॉल लीग का अनावरण किया गया है? आंसर हो जाएगा भारत। तो दोस्तों, भारत में ये लक्ष्य रखा गया है कि 2025 तक वुमेन हैंडबॉल लीग का आयोजन किया जाए। तो 2025 में वुमेन हैंडबॉल लीग का आयोजन किया जाएगा। तो इसके लिए अभी इस लीग को लॉन्च किया गया था। आप याद रखिएगा कि इस लीग में छह टीमें हिस्सा लेने वाली हैं। हैंडबॉल की बात करें तो हैंडबॉल एक टीम खेल है और सात खिलाड़ियों की दो टीमें आपस में खेलती हैं। अगला क्वेश्चन है, सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा भारत और बांग्लादेश ने। तो भारत और बांग्लादेश की टीमों ने संयुक्त रूप से सैफ अंडर 19 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता है। आपको याद रखना है कि यह जो चैंपियनशिप है ये बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में आयोजित की गई थी। बात करें अगर हम सैफ की तो इसे साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन के नाम से जाना जाता है। इसका गठन हुआ था उन्नीस में। हेडक्वार्टर है इसका ढाका में और इसके सात सदस्य हैं भारत, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका और भूटान। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं काजी सलाउद्दीन। अगला क्वेश्चन है, आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में टॉप पर पहुंचने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा जसप्रीत बुमराह। तो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में टॉप पर पहुंचने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज बने हैं जसप्रीत बुमराह। दोस्तों, वह अश्विन, रविंद्र जडेजा और बिशन सिंह बेदी के बाद नंबर एक पर पहुंचने वाले भारत के चौथे गेंदबाज बन गए हैं।
अगला क्वेश्चन है, सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नाम क्या हो गया है? तो दोस्तों सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन गुजरात में है और इसका नाम अब निरंजन शाह स्टेडियम कर दिया गया है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दोस्तों निरंजन शाह की बात करें तो वो भी एक क्रिकेटर रहे हैं। उन्होंने 1960 और 70 के दशक में सौराष्ट्र के लिए 12 प्रथम श्रेणी क्रिकेट मैच खेले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए किस भारतीय को मसाल वाहक के रूप में चुना गया है? आंसर हो जाएगा अभिनव बिंद्रा को। तो दोस्तों जो 2024 में पेरिस ओलंपिक आयोजित किया जाना है उसमें मसाल वाहक के रूप में अभिनव बिंद्रा को चुना गया है भारत से। अभिनव बिंद्रा की बात करें तो उनका संबंध शूटिंग से रहा है। उन्होंने 2008 के बीजिंग ओलंपिक में 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में गोल्ड मेडल हासिल किया था। पेरिस ओलंपिक की बात कर लेते हैं तो पेरिस ओलंपिक का आयोजन 26 जुलाई 2024 से 11 अगस्त 2024 तक फ्रांस की कैपिटल पेरिस में किया जाएगा। 2024 में पहली बार ब्रेकिंग खेल शामिल किए गए हैं, जिसमें break dancing, skate boarding, sport climbing और सर्फिंग जैसे खेल शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन के द्वारा महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना गया है? आंसर हो जाएगा नाओरेम रोशिबिना देवी को। तो दोस्तों Naorem Roshibina Devi international wushu federation के द्वारा महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2023 चुनी गई हैं। आपको याद रखना है कि नाओरेम रोशिबिना देवी का संबंध मणिपुर राज्य से है। और इसके अलावा आपको इनके बारे में याद रखना है कि इन्होंने साउथ एशियन गेम्स 2019 में गोल्ड मेडल हासिल किया था, एशियन गेम्स 2022 में सिल्वर मेडल और एशियन गेम्स 2018 में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया था वुशु में। वुशु की बात करें तो यह एक चीनी मार्शल आर्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, FIFA footballer of the year किसे चुना गया है? तो 2023 का FIFA footballer of the year किसे चुना गया था? अर्जेंटीना के फुटबॉलर लियोनेल मेसी को। इसके अलावा महिला वर्ग में स्पेन की आइताना बोनमती को women's footballer of the year चुना गया था 2023 के लिए। और ये किसके द्वारा चुना गया था? ये फीफा के द्वारा चुना गया था। फीफा की अगर हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है federation international de football association. स्थापना 1904 में हुई थी। ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। ज्ञानी इन्फेंटिनो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। और फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 का विजेता कौन है? अर्जेंटीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी कौन बने हैं? रमेश बाबू प्रज्ञानंद। तो रमेश बाबू प्रज्ञानंद भारत के नंबर एक शतरंज खिलाड़ी बने हैं। उन्होंने विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ दिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई के द्वारा international cricketer of the year 2023 किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है शुभमन गिल को। दोस्तों, शुभमन गिल को साल 2023 के लिए भारत का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है। मोहम्मद शमी को 2019-20 के लिए, आर अश्विन को 2020-21 के लिए और जसप्रीत बुमराह को 2021-22 के लिए सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है। महिला वर्ग में दीप्ति शर्मा को 2023 का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है। स्मृति मंधाना को 2020-22 के लिए और 2019-20 के लिए भी दीप्ति शर्मा को सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी चुना गया है। 2023 के लिए colonel C K Naidu life time achievement award Ravi Shastri को दिया गया है। इसके अलावा फारूक इंजीनियर को भी colonel C K Naidu award दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, ICC men's T twenty player of the year 2023 किसे चुना गया है? तो सूर्य कुमार यादव को ICC men's T twenty player of the year 2023 चुना गया है। दोस्तों, आईसीसी के द्वारा 2023 के लिए दिए गए पुरस्कार डिस्कस कर लेते हैं। तो आईसीसी पुरुष क्रिकेटर ऑफ the year कौन बने हैं? पैट कमिंस। पुरुष test cricketer of the year कौन बने हैं? उस्मान ख्वाजा। पुरुष one day cricketer of the year कौन बने हैं? विराट कोहली। पुरुष T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav. Men's emerging cricketer of the year Rachin Ravindra बने हैं। Men's associate cricketer of the year कौन बने हैं? बास डी लीडे। महिला वर्ग की बात करें तो महिला क्रिकेटर ऑफ the year 2023 किसे चुना गया है? नेट साइवर को। महिला one day cricketer of the year किसे चुना गया था? चमारी अतापथु को। महिला T twenty cricketer of the year किसे चुना गया है? हेले मैथ्यूज को। 2023 की उभरती हुई महिला क्रिकेटर किसे चुना गया है? फोबे लिचफील्ड को। महिला associate cricketer of the year 2023 किसे चुना गया है? क्वीन डोर एबेल को। तो ये सभी पुरस्कार आप नोट कर सकते हैं। कुछ अन्य पुरस्कार हैं जिसमें अंपायर ऑफ the year 2023 Richard Illingworth को चुना गया है और स्पिरिट ऑफ the cricket 2023 का अवार्ड जिम्बाब्वे को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों, यानिक सिनर ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीता है। तो इटली के टेनिस खिलाड़ी हैं यानिक सिनर, तो उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 का खिताब जीता था डेनियल मेदवेदेव को हरा करके। दोस्तों, ऑस्ट्रेलियन ओपन में वीमेंस सिंगल्स के इवेंट में बेलारूस की आर्याना सबलेंका ने खिताब जीता था और आर्याना सबलेंका ने लगातार दूसरी साल ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब हासिल किया है। भारत के स्टार टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना ने अपने ऑस्ट्रेलियाई साथी मैथ्यू एबडन के साथ मिलकर के ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में मेंस डबल्स का खिताब जीता था। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करें तो इसकी शुरुआत 1905 में हुई थी और यह हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी में महिला एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी को किसने जीता है?
आंसर हो जाएगा भारत। तो भारतीय टीम ने जापान को चार शून्य से हरा करके यह खिताब जीता था और यह दूसरा मौका है जब भारत ने एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का खिताब अपने नाम किया है। इससे पहले 2016 में भी भारतीय टीम ने यह खिताब जीता था। भारतीय हॉकी टीम की कप्तान कौन है? सविता पुनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों में सबसे अधिक मेडल किसने जीते हैं? आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र ने। तो दोस्तों, सैंतीसवें नेशनल गेम्स का आयोजन 2023 में गोवा में किया गया था और इसमें सबसे अधिक मेडल महाराष्ट्र की टीम ने जीते थे। दोस्तों, मेडल टैली की बात करें तो पहले स्थान पर महाराष्ट्र रहा है, दूसरे स्थान पर सर्वश्रेष्ठ स्पोर्ट कंट्रोल बोर्ड रहा है, तीसरे स्थान पर हरियाणा, चौथे पर मध्य प्रदेश और पांचवें स्थान पर केरल रहा है। महाराष्ट्र की अगर हम बात करें तो इसने 80 गोल्ड मेडल जीते हैं और उनहत्तर सिल्वर मेडल जीते हैं और उन्यासी ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं और कुल टोटल 228 मेडल जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी का खिताब पहली बार किसने जीता है? तो ये 2023 का आयोजन था, तो ये पहली बार जीता है पंजाब ने। तो Syed Mushtaq Ali T twenty trophy में पहली बार पंजाब की टीम ने जीत हासिल की है। तो बड़ौदा को 20 रनों से हरा करके पंजाब की टीम ने Syed Mushtaq Ali T twenty trophy का खिताब अपने नाम किया था। फाइनल मुकाबला मोहाली के पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में किया गया था। Player of the tournament Punjab के अभिषेक शर्मा रहे हैं और फाइनल मुकाबले के player of the match Anmol Preet Singh रहे हैं। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात करें तो यह भारत में एक घरेलू टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप है। बीसीसीआई के द्वारा रणजी टीमों के बीच में यह आयोजित करवाई जाती है। इसका नाम पूर्व टेस्ट क्रिकेटर सैयद मुश्ताक अली के नाम पर रखा गया है। इसका पहला आयोजन 2006-7 में किया गया था। इस ट्रॉफी को सबसे अधिक बार तमिलनाडु ने जीता है और तमिलनाडु ने तीन बार इस ट्रॉफी को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट में सबसे अधिक शतक बनाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? विराट कोहली। तो विराट कोहली के नाम वनडे क्रिकेट में 50 शतक हो गए हैं, जबकि मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर के नाम उनचास शतक हैं। तो उन्होंने सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। तो आपको याद रखना है कि 2023 में क्रिकेट विश्व कप का आयोजन भारत में किया गया था। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छह विकेट से हरा करके छठवीं बार वनडे वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया था। इससे पहले ऑस्ट्रेलिया ने उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार सात और 2015 में भी विश्व कप जीता हुआ है। मोहम्मद शमी क्रिकेट विश्व कप 2023 में सबसे अधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ी रहे हैं। उन्होंने 24 विकेट हासिल किए थे। ट्रेविस हेड विश्व कप 2023 के फाइनल मैच के मैन ऑफ the match रहे हैं।
मैन ऑफ the series का अवार्ड विराट कोहली को दिया गया था। दोस्तों 2023 के वर्ल्ड कप में विराट कोहली ने सबसे ज्यादा सात सौ पैंसठ रन बनाए थे। फाइनल मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद गुजरात में किया गया था। विजेता टीम को 40 लाख डॉलर की राशि प्रदान की गई थी और उप विजेता टीम को 20 लाख डॉलर प्रदान किए गए थे। 2023 के वर्ल्ड कप का शुभंकर कौन था? तो ब्लेस और टोंक। और क्रिकेट विश्व कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान और आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 के ग्लोबल एम्बेसडर सचिन तेंदुलकर थे। क्रिकेट विश्व कप में सबसे तेज शतक किसने बनाया था? ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल ने। इन्होंने 40 गेंद में शतक बनाया था। अगला क्वेश्चन है, डेविस कप 2023 टेनिस का खिताब किसने जीता है? तो ये इटली ने जीता है। दोस्तों आपको याद रखना है कि डेविस कप टेनिस से रिलेटेड है और 2023 में इसका खिताब इटली ने जीता है ऑस्ट्रेलिया को हरा करके। तो डेविस कप 2023 का आयोजन स्पेन की मलागा में किया गया था। इटली का 1976 के बाद यह पहला डेविस कप है, यानी कि इससे पहले 1976 में इटली ने डेविस कप जीता था। 123 साल पुराने इस टूर्नामेंट में इटली दूसरी बार चैंपियन बना है और इटली 6 बार उपविजेता भी रहा है। डेविस कप की बात करें तो इसे टेनिस का वर्ल्ड कप भी कहा जाता है। शुरुआत 1900 में की गई थी। अब तक 16 टीमें इसकी चैंपियन रही हैं। सबसे ज्यादा 32 खिताब जीते हैं अमेरिका ने। इसमें पुरुष टेनिस खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं, यानी डेविस कप में केवल पुरुष टेनिस खिलाड़ी हिस्सा लेते हैं। भारत ने पहली बार डेविस कप में 1921 में हिस्सा लिया था। महिलाओं के लिए डेविस कप की तरह बिली जीन किंग कप का आयोजन करवाया जाता है। इस लेक्चर का अंतिम क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया है? आंसर हो जाएगा अमोल मजूमदार। तो अमोल मजूमदार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच बने हैं, जबकि पुरुष क्रिकेट टीम के कोच कौन है? राहुल द्रविड़। तो ये सभी क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम की दृष्टि से। दोस्तों अब आपके लिए क्वेश्चन है जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन है, वनडे क्रिकेट में सबसे अधिक शतक किस क्रिकेटर ने बनाए हैं? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें। और इसके अलावा दोस्तों हमारे व्हाट्सएप चैनल, टेलीग्राम चैनल, इन सभी को ज्वाइन कर लीजिएगा, ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, इन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।